हुड्डा साहब के ज़माने में Mewat कैडर बनाया गया, लेकिन Mewat कैडर से भी Mewat को कभी पूरे शिक्षक दिए ही नहीं गए। पिछली सरकार भी ऐसे ही थी। इन सरकारों के बीच Mewat को पीछे रखने की साजिश में एकता है और Mewat को पीछे रखने की साजिश का एक हिस्सा है कि Mewat शिक्षा में पीछे जो है आज पूरे हरियाणा में जो है नंबर वन पर है। देखिए, मजहबी शिक्षा के लिए इन मदरसों की कोई ज़रूरत नहीं है, चंद मदरसों की ज़रूरत है।
लेकिन क्या क्या मदरसों में मजहबी शिक्षा ही दी जाती है? क्या वहाँ पर इस तरह का पाठ्यक्रम नहीं होता जो स्कूल्स में होता है?
जिनके अपने अपने बच्चे भी बाहरों में पढ़ते हैं और विदेशों में पढ़ करके आ रहे हैं, इन्होंने कोई मजबूत आवाज़ सड़क पे नहीं उठाई।
नमस्ते, हरियाणा तक देख रहे हैं आप और सोनिया मेरा नाम है। अब इस समय मैं फिरोजपुर झिरका में मौजूद हूँ। हमारे साथ अशफाक साहब हैं जिनसे हम बात करेंगे यहाँ Mewat में शिक्षा की व्यवस्था को लेकर। Mewat कार्रवाइयाँ चलाते हैं और शिक्षा के से जुड़े हुए बहुत सारे मुद्दे, बहुत सारे मसलों पर ये सरकार को चेताते रहे हैं। आ, सर, मैं पूरे पहले तो Mewat ज़िले का यहाँ पर मैं जिक्र करूँगी। शिक्षा का स्तर मैं देख रही हूँ यहाँ पे दसवीं का रिजल्ट आया सबसे पीछे Mewat, बारहवीं का रिजल्ट आया सबसे पीछे ये नूह का इलाका। तो ऐसी क्यों है, क्या है इस क्षेत्र में ऐसा कि शिक्षा के मसले में हमेशा पिछड़ा रहा है?
देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में जो ये पिछड़ा हुआ इलाका है, 2005 में नूह के नाम से कहें, Mewat के नाम से, सत्यपुरम के नाम से ज़िला बना था। उससे पहले ये गुड़गांव ज़िला का हिस्सा था। उस गुड़गांव ज़िला का जो गुड़गांव पूरी दुनिया में जाना जाता है, मिलेनियम सिटी और क्या-क्या नाम से हम लोग सब लोग जानते हैं, लेकिन उसका ज़िला का हिस्सा होते हुए भी Mewat की स्थिति ऐसी ही थी जैसी अब है। तो ऐसा है कि ज़िला बनने के बाद भी जब हम देखते हैं, कंपैरिजन करते हैं, तो बहुत फ़र्क नहीं आया। और अलग से ज़िला बनने के बाद भी Mewat की शिक्षा में किसी प्रकार का विशेष सुधार नहीं किया गया। और मैं देखिए, मैं तो बहुत खुल के इस पे बातें करता हूँ और कहता हूँ कि ये सरकारों की भेदभाव की नीति का एक हिस्सा है। किसी ज़माने में छुआछूत छुआछा हुआ था, हुआ करता था कि लोगों को अछूत समझते थे। आज शिक्षा से अछूत बनाने का प्रयास किया गया है Mewat को। Mewat जहां 82% से लेकर 90% तक मुस्लिम आबादी है, बाकी हमारे एससी के लोग हैं, थोड़े बहुत हमारे दूसरे तरह के लोग हैं, जनरल के लोग हैं, तो इसको विशेष रूप से पीछे रखने की साजिश मैं कहता हूँ। और मेरे आरोप नहीं है ये, ये आरोप नहीं है, ये हकीकत है और इसमें दम है। इस तरह दम है कि आप देखेंगे कि ज़िला बनने के बाद भी इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर स्कूल की बिल्डिंगें तो बनी, लेकिन स्कूलों में किसी प्रकार का भी कोई ख़ास सुधार नहीं हुआ। हुड्डा साहब के ज़माने में Mewat कैडर बनाया गया, लेकिन Mewat कैडर से भी Mewat को कभी पूरे शिक्षक दिए ही नहीं गए, कभी पूरा शिक्षक नहीं हुआ, आज भी पूरा शिक्षक नहीं है। और जिस इलाके में के स्कूलों में शिक्षक नहीं हो, वहाँ प्राइमरी का एजुकेशन भी ख़राब होगा, फिर मिडिल का भी होगा और फिर हाई का भी होगा। जो दसवीं का रिज़ल्ट ख़राब हुआ है वो बच्चे फिर बारहवीं में क्या करेंगे, वो भी ख़राब ही होगा। तो जानबूझ करके इस इलाके को एजुकेशन से वंचित रखने की साजिश का एक हिस्सा है कि ये हरियाणा जहाँ नंबर वन राज्य की हैसियत से देश में जाना जाता है, वहाँ ये Mewat पिछड़े ज़िला में भी है और एजुकेशन में विशेष रूप से जो रिज़ल्ट कह रहा है उसको ना हम झुटला सकते हैं ना सरकार झुटला सकती है। स्कूलों में जो शिक्षकों की इस, की जो संख्या है उसको ना हम झुटला सकते हैं ना सरकार झुटला सकती है। और इस तरह जो है इस भेदभाव के ज़रिए जो है Mewat को शिक्षा से दूर रखने का, Mewat के इलाके के लोगों को शिक्षा से दूर रखने का प्रयास है, कोशिश है। और इसमें कोई एक सरकार नहीं, मैं नहीं कहता कि ये सरकार, पिछली सरकार भी ऐसे ही थी। इन सरकारों के बीच Mewat को पीछे रखने की साजिश में एकता है और Mewat को पीछे रखने की साजिश का एक हिस्सा है कि Mewat शिक्षा में पीछे जो है आज पूरे हरियाणा में जो है नंबर वन पर है, पिछड़ेपन में जो है।
तो यहाँ उस समय से लेके अब तक हम ये कहें कि टीचर्स की संख्या पूरी नहीं हुई, अब छात्र हम ये माने कि वो पढ़ाई करना, जैसे दसवीं कर ली तो बारहवीं के लिए आगे ही नहीं पढ़ना उन लोगों ने सही समझा या माकूलियत नहीं रही इस तरह की, तो तकरीबन हम ये माने कितने स्कूल होंगे जिनमें सुधार आया है, कितने ऐसे स्कूल होंगे कि जो वैसे के ही वैसे हैं, एक पूरा डेटा उस समय से लेके अब तक अगर आपके पास है तो साझा करें।
देखिए, जब पिछली सरकार में यहाँ फोर्टी सिक्स स्कूल जो है सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी था, नूह ज़िले की मैं बात करूँगा, और ये सरकार आई तो स्कूलों का स्टेटस बढ़ाया और आज सौ से ज़्यादा स्कूल जो है सीनियर सेकेंडरी हैं।
ये पूरे नूह ज़िले के हैं।
अब भी जो है अगले पाँच दिन पहले भी आज जो चिट्ठियाँ आ गई एजुकेशन डिपार्टमेंट को, हमने यहाँ के स्कूलों का बसी में और हिरवाड़ी यहाँ के स्कूलों के लिए प्रयासरत थे हम कि ये कम से कम दसवीं तक किया जाए, लड़कियाँ नहीं पढ़ पाती हैं आगे, तो सरकार ने कर दिया है। अभी अभी चिट्ठी मुझे भेजा है एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कि भाई हमने इन स्कूलों को सेकेंडरी कर दिया। स्कूलें, स्कूलों का स्तर बढ़ाया इस सरकार ने, मैं इसके लिए हम धन्यवाद करता हूँ, लेकिन उन स्कूलों को जो है शिक्षक नहीं उपलब्ध कराया गया। अगर आप पूरा डाटा देखेंगे तो के तो हुड्डा साहब की सरकार में 2014 से पहले यहाँ जो है आरोही मॉडल स्कूल बनाए गए थे। वो इसलिए बनाए गए थे पूरे हरियाणा में और हमारे ज़िले में छः स्कूल बनाए गए, छः ब्लॉक। उसका मकसद यह था कि अंग्रेज़ी मीडियम से, इंग्लिश मीडियम से बच्चों को उच्च शिक्षा दी जाए और नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ और ट्वेल्थ चार क्लास पढ़ाई हो और जो है उससे बच्चे जो है आगे बढ़े। आरोही मॉडल स्कूल में लड़कियों के लिए हॉस्टल भी बनाए गए। मैं आपको बताऊं जानकारी के लिए, जो छः हॉस्टल बने किसी में कोई एक लड़की आज तक नहीं दाखिल हो पाई। इसके लिए सरकार ही जिम्मेदार है। और ये जो स्कूल हैं आरोही मॉडल, उसमें किसी में भी टीचर पूरे नहीं किए गए। ये फिरोजपुर झिरका में जो स्कूल है हमारा आरोही मॉडल स्कूल यहाँ के गांव में, वहाँ जो है आज तक सिर्फ एक परमानेंट शिक्षक है। नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं को पढ़ाने के लिए एक शिक्षक परमानेंट है, एक गेस्ट टीचर जो है, दो शिक्षक पर आरोही मॉडल से स्कूल चल रहा है। यही स्थिति नगीना की है, यही स्थिति पुनाना और सभी आरोही मॉडल से स्कूल की यही है, कुछ नहीं हुआ। इस सरकार ने कहा कि हम एजुकेशन को बेहतर करेंगे और यहाँ इन्होंने प्राइमरी स्कूल को भी मॉडल स्कूल, मॉडल संस्कृति स्कूल के नाम से बनाने की कोशिश हुई, बनाया, सरकार ने घोषणा कर दी, उस पर बोर्ड पर लिख दिया गया, थोड़ा रंग रोगन भी किया गया, लेकिन Mewat के किसी भी स्कूल में जैसी पहले स्थिति थी वैसी स्थिति ये रही। नाम तो दिया गया, कहती है सरकार कि हमने मॉडल स्कूल बनाए, लेकिन उस मॉडल स्कूल में टीचर नहीं है और टीचर विहीन स्कूल ईंट और गारे का एक मकान तो हो सकता है, लेकिन पढ़ाई और शिक्षा के लिए उसका कोई योगदान नहीं हो सकता है। और अगर आप देखेंगे कि किस तरह सरकार की बेरुखी है कि मल्टी सेक्टोरल डेवलपमेंट प्रोग्राम जो माइनॉरिटीज़ डिस्ट्रिक्ट को मिलता है पैसा, एमएसडीपी से नूह ज़िला में जो है एक जो है स्कूल बना हुआ है और उस स्कूल पाँच करोड़ रुपए से, और पाँच करोड़ रुपए इसके स्कूल से वो स्कूल बना, लेकिन पाँच साल हो गए उस स्कूल को सरकार ने अपने अंडर में ही नहीं लिया और आज तक उसमें पढ़ाई नहीं शुरू हुई है, वो बिल्डिंग गिरने जा रही है। तो ये स्थिति जो है एजुकेशन में सरकार की की तरफ से जो है ना मायूसी रही है। सरकार की तरफ से कुछ ऐसी बातें रही कि बस घोषणाएं रहीं, उस पर अमल नहीं हुआ। Mewat कैडर के हिसाब से पहले भी अपॉइंटमेंट नहीं हुआ, अब भी अपॉइंटमेंट नहीं हुआ है, इसलिए Mewat में शिक्षा का स्तर जो है वो कमज़ोर था और कमज़ोर है अब तक जो है।
लड़कियों की शिक्षा की अगर मैं बात करूं तो मैं मानूंगी कि बहुत अब ऐसा चांस होगा कि लड़कियों ने बारहवीं कक्षा पास की है या वो कॉलेज जा रही हैं। नूह के कॉलेज से मैं निकल रही थी तो वहाँ पे मैं लड़के लड़के ही देख रही थी और उनकी संख्या भी कुछ ज़्यादा नहीं थी। रोहतक, सोनीपत या वहाँ की मैं तादाद देखती हूँ तो पूरे ऑटो भर भर के मुझे लड़के नज़र आते हैं, लड़कियाँ नज़र आती हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं था। तो शिक्षा के मसले में मैं ये कहूँ कि लड़कियाँ तो हैं ही कम, लड़के भी कम हैं।
देखिए, लड़कियां तो कम है कि लड़कियां जो डाटाज है उस हिसाब से 36 परसेंट लड़कियाँ हमारी पढ़ती हैं, जिसमें सभी समुदाय के लोग हैं। और उसमें भी में समुदाय के साथ साथ सरकार भी जिम्मेदार है। हुड्डा साहब की सरकार ने काम किया था, उन्होंने कोशिश की थी कि लड़कियों के लिए उनको कहा गया था, आप जैसे पत्रकार साथियों ने वहाँ तक पहुँचाई कि Mewat का कल्चर अलग है, तहजीब अलग है, वहाँ लोग लड़कियाँ जब बड़ी हो जाती हैं तो कोई एजुकेशन में नहीं भेजते, तो उनके लिए लड़कियों के लिए मिडिल स्कूल बनाया जाए। हुड्डा साहब ने अनाउंसमेंट किया सर और स्कूल मतलब स्कूल बने कहिए अपने हिसाब से महिलाओं के, लड़कियों के लिए, लड़कियां जाने भी खूब लगी, लेकिन उसमें टीचर हुड्डा साहब ने भी नहीं दिया और अब भी उसमें शिक्षक नहीं मिले। जब नहीं शिक्षक मिले तो आप जैसे लोगों ने आवाज़ उठाई, हम लोगों ने हर मंच पर जब उठाया तो मौजूदा सरकार ने यह किया कि बजाय इसके कि उन स्कूलों को टीचर दिया जाता, वहाँ महिला शिक्षिकाएँ नियुक्त की जाती या पुरुष शिक्षक भी नियुक्त किए जाते। जब ये आवाज़ हर मंच पे मैंने उठाया हर जगह, तो बदले में सरकार ने किया कि उन सारे गर्ल स्कूलों को बॉयज़ के साथ मर्ज कर दिया, ताकि डाटा देखने में अच्छा लगे शिक्षकों का। मर्ज करने की वजह से लड़कियों की शिक्षा कम हुई और लोग जो है स्कूलों के बजाय मदरसे की तरफ बच्चियों को भेजने लगे और गर्ल एजुकेशन कम हुआ। जब मिडिल में कम हो जाता है तो हाई में कम हो जाता है, हाई में होता है तो सीनियर सेकेंडरी में कम हो जाता है। रहा लड़कों का, तो जब टीचर कम होंगे और बच्चे में इल्म नहीं होगा, बच्चों को जानकारी नहीं होगी, तो कॉन्फिडेंस की कमी होती है। खींच खाच के चोरी वोरी से अगर पास भी कर गया है बच्चा, तो बच्चा उच्च शिक्षा की तरफ नहीं बढ़ेगा। वो बारहवीं तक अगर कर लिया है तो उसको लगेगा यार बीए या बीएससी बीकॉम तो हमसे होगा नहीं, तो उससे अच्छा है कि कोई धंधा करे, कोई काम करे। तो इसलिए आपको कॉलेज में वो भीड़ नहीं दिखी होगी जो लड़कों की है। और जो है लड़कियां इसलिए भी नहीं दिखी होगी कि सालेड़ी में एक लड़कियों का कॉलेज है तो कुछ लड़कियां वहाँ भी चली जाती हैं पढ़ने। अब ये इंतज़ाम हुआ, सरकार ने किया तो लड़कियां पढ़ती हैं वहाँ, लेकिन कोई एजुकेशन में लड़कियां भी नहीं, लड़के भी नहीं जाते हैं। लड़के भी क्यों नहीं जाएंगे कि आप देखेंगे कि एमए की एजु का एजुकेशन नहीं है, मास्टर डिग्री नहीं हो रही है एक आध सब्जेक्ट को छोड़ करके, तो बच्चे सोचते हैं कि इससे अच्छा जो जिन्हें पढ़ना है या जिनके माँ बाप जागरूक हैं वो अपने को सोनीपत भेज देंगे, रोहतक भेज देंगे, कुरुक्षेत्र और दिल्ली, अलीगढ़ वगैरह भेज देते हैं। तो इसलिए यहाँ कॉलेज में भी बच्चे कम ही दिखते हैं और नाम एडमिशन के बाद भी बच्चे कम इसलिए जाते हैं कि प्रोफेसर्स भी नहीं हैं इन कॉलेजेस में।
तो इस तरह के हालात। और मदरसों में जहाँ मैं गई एक दो मदरसे में, तो वहाँ भी जो परिस्थिति है वो ये रही कि ज़्यादा जो शिक्षा है वो धार्मिक शिक्षा दी जा रही थी। मैंने वहाँ के बच्चों से बात की तो उनका ये था कि हम ये पढ़ाई करके मौलवी बनेंगे, यानी उनको ये नहीं था इंजीनियर, डॉक्टर या किसी तरह की स्किल आएगी। तो ये जो धर्म की शिक्षा भी दी जा रही है तो इसे भी हम ये कहेंगे कि वो रोज़गार के लिए या बहुत ज़्यादा रोज़गार के लिए भी सही नहीं है, ठीक नहीं है।
देखिए, मैं इसको लेकर के बहुत क्लियर हूँ और आपकी वीडियोस देख करके हमारे लोग हमसे नाराज़ भी होंगे शायद, लेकिन मैं फैक्ट बात करने में विश्वास रखता हूँ, भरोसा रखता हूँ। ये नहीं कि सिर्फ समाज सरकार पर ही आरोप लगाया जाए, अगर कमियाँ हम में है, समाज में है, तो उसका भी उल्लेख होना चाहिए। देखिए, मजहबी शिक्षा के लिए इन मदरसों की कोई ज़रूरत नहीं है, चंद मदरसों की ज़रूरत है।
लेकिन क्या क्या मदरसों में मजहबी शिक्षा ही दी जाती है? क्या वहाँ पर इस तरह का पाठ्यक्रम नहीं होता जो स्कूल्स में होता है?
देखिए, इस सिलसिले में हम लोगों ने कोशिश किया था, पिछली जब सरकार थी हुड्डा साहब की और अखलाकुर रहमान किदवई जब गवर्नर थे, तो हम लोगों ने प्रपोजल रखा था और चौधरी आफ्ताब साहब जो विधायक हैं उनकी अध्यक्षता में कमेटी बनवाई थी कि आप बिहार में देख करके आइए, आप, आप मध्य प्रदेश में देख करके आइए, वहाँ बच्चों के जो अधिकार और हुकूक हैं उनका जो है नुकसान नहीं हो रहा है। मदरसा बोर्ड सरकार ने बनाया है और मदरसा बोर्ड में स्वतंत्रता है, जो मदरसा वाले चाहें अपना अफिलिएशन करा लें, जैसे हरियाणा स्कूल बोर्ड है वैसे मदरसा बोर्ड है बिहार में, जिनको मर्जी है वो मदरसा बोर्ड से अपने मदरसे को मंजूर कराएं। मदरसों में बच्चे साइंस, मैथ और दीनियात, मैं बहुत दावे से कहता हूँ क्योंकि बिहार के 200 मदरसों को मैंने विजिट किया है, ये जो मदरसे आप हरियाणा में देख रहे हैं इन सभी मदरसों से 200 गुना अच्छी शिक्षा होती है। धर्म की शिक्षा की मैं बात करता हूँ, धर्म की शिक्षा भी होती है, अच्छी अंग्रेजी भी होती है, अच्छा वो बच्चे ज्योग्राफी भी पढ़ते हैं, साइंस भी पढ़ते हैं। इसी देश की बात है, बाहर का देश थोड़ी है बिहार और मध्य प्रदेश। तो उस तरह के मदरसे होने चाहिए। समाज को भी मदरसों में, मदरसों में दीन और के मजहब के साथ साथ इस तरह की शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि हमारा बच्चा अपने साथ साथ देश के भी काम आए। और मज़हब की तो बात मैं कहता हूँ कि मज़हब की जितनी शिक्षा है, किसी भी परिवार में अगर लोग मजहबी हैं, धार्मिक हैं, कोई भाई पंडित के घर में बच्चा पैदा होता है ना, तो सारी चीज़ें सीख लेता है जो पंडित के, पंडित जी के घर में है। एक घर में, मुसलमान के घर में पैदा होने वाला तमाम धार्मिक चीज़ें वो सीख लेता है जो इस जीवन में ज़रूरत है। घर के अंदर जब वो घर के अंदर सीख लेता है तो बहुत ज़्यादा जो है मुझे नहीं लगता है कि मदरसों की ज़रूरत है कि जहाँ बच्चों को जो है, और मदरसों की हालत ये है फिर भी कि आप जहाँ से हो के आई हैं कई जगह कि जैसे हमारी मज़हब की किताब कुरान है, मैं आपको कहता हूँ एज ए पत्रकार, आप किसी साथी को लेके जाएं और 100 मदरसा में पढ़ने वाले बच्चों से आप पढ़वा के देखें, वो अरबी में कुरान को पढ़ तो सकता है, समझ नहीं सकता है, समझ ही नहीं सकता है, क्योंकि दीन की भी तालीम के नाम पे धोखा है। मैं कहता हूँ मज़हब की तालीम के नाम पर धोखा है। मैं, मैं स्कूल कॉलेज में पढ़ा हूँ, आप लाओ अरबी की बड़ी बड़ी किताबें मैं पढ़ता हूँ, मैं, मैंने तो उतना समय नहीं दिया है, यहाँ मेरा बेटा खड़ा है, कॉलेज में पढ़ता है, अरबी का ज्ञाता है, अरबी जानता है, केरल में पढ़ता है, उच्च शिक्षा लेता है, धर्म की शिक्षा के बारे में बड़े बड़े लोगों से अच्छा जानता है। तो इस, ये इसलिए है कि हमने वैसे मदरसों में भी हमने पढ़ी जहाँ के लोगों ने इंतज़ाम किया है कि आप, आप आर्ट्स पढ़िए, कॉमर्स पढ़िए, आप जो है इस्लाम में इकोनॉमिक्स क्या कहता है वो जानना पड़ेगा। इस्लाम में सिर्फ ये नमाज रोज़ा ही नहीं है, इस्लाम में तो सारी चीज़ें हैं कि दुनिया की जितने जीने के तरीक़े हैं, इस्लाम एक दीन है और दीन कहते हैं तरीक़े ज़िंदगी को, जीने का तरीक़ा है। तो हर चीज़ पे बात करता है, खेती के बारे में, खेती में पट्टा देने के बारे में, आपको जो है शिक्षा के बारे में, कितनी शिक्षा लेनी है उसके बारे में सब में देता है। तो मदरसों को मजहबी तालीम के साथ साथ वक्त के ज़रूरत के मुताबिक तालीम देनी चाहिए। और मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन के लिए देता हूँ कि इस सिलसिले में हमारे हिंदुस्तान में भारत के जो में जो जमीयत उलमा हिंद है, भारत में मुसलमानों के उलमा की बड़ी तंजीम है, उन्होंने थोड़ा आगे दो कदम बढ़ाया है। और उन्होंने कहा है हज़रत मौलाना महमूद मदनी साहब ने कि जितने मदरसे हैं इसको ओपन स्कूल में बदलो, यानी यहाँ कम से कम स्कूलों की शिक्षा हो। और हमारे यहाँ जामा मस्जिद है, वहाँ के बच्चे दसवीं की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ हमारे नूह में मदरसे हैं, सब जमीयत उलमा ने इंतज़ाम किया है, वहीं से पढ़ाई होती है अब, और बच्चों को तैयार किया जा रहा है। कुछ मदरसे इसमें तैयार हुए हैं, उनको जमीयत उलमा की तरफ से उनको वहीं से क्लास लिया जाता है और मज़हब के साथ साथ उसको जो ज़रूरत है देश की, उन बच्चों को हिंदी की, अंग्रेज़ी की और जितनी जानकारी की ज़रूरत है, आसमान के बारे में जानने की, ज़मीन के बारे में जानने की, मौसम के बारे में जानने की, सियासत और राजनीति के बारे में, तो जमीयत उलमा ने इनिशिएटिव लिया है। हज़रत मौलाना महमूद मदनी साहब ने, उन्होंने शुरुआत की है। उन्होंने अपने ऑफिस में एक स्पेशल अधिकारी रखा है कि पूरे देश के मदरसों को जोड़ो और वहाँ नेशनल ओपन से उन बच्चों का एग्ज़ाम कराया जाए। इसकी शुरुआत अब हुई है, जो बहुत अच्छा कदम है। आप जिन मदरसों में गई होंगी वहाँ वो अभी नहीं जुड़े हुए हैं, तो मुझे उम्मीद है कि हज़रत मौलाना महमूद मदनी साहब और जमीयत उलमा के इस तहरीक से और मदरसे जुड़ेंगे और दीन के साथ साथ मुल्क को चलाने में जो सहयोग देने वाली तालीम है उसको भी लोग हासिल करेंगे।
तो फिर अगर मैं यहाँ फिरोजपुर झिरका क्षेत्र के स्कूलों की बात करूँ तो यहाँ भी परिस्थिति कुछ ठीक नहीं मान
मैं <clears throat> असल में मदरसों के की स्थिति ठीक नहीं है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
हाँ, स्कूलों की भी।
हाँ, स्कूलों की भी ठीक नहीं है, स्कूलों की भी ठीक नहीं है कि अब एक स्कूल में तीन क्लासेस हैं, छठी, सातवीं, आठवीं, एक शिक्षक है, तो कैसे स्थिति सुधर सकती है? जबकि मैं जब छठी और सातवीं और आठवीं में जाते हैं तो साइंस टीचर अलग होते हैं और सोशल साइंस के टीचर अलग होते हैं, मैथ के टीचर अलग होते हैं, अब है ही नहीं, तो स्थिति तो ख़राब रहेगी, स्थिति तो बहुत दयनीय है।
और अगर हम पूरे ज़िले की बात करें तो उसमें आप कितने स्कूल ऐसे मानेंगे कि उनमें सुधार हुआ है या हो रहा है या वो ठीक ठाक हैं?
देखिए, मैं असल में हम सब लोग चाहते थे कि कम से कम सरकार हर ब्लॉक में एक स्कूल को बेहतर करे, कम से कम संसाधन कम है तो। लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया। मैं फिरोजपुर झिरका की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ तावड़ू को आप छोड़ दें, जो हमारे नूह ज़िला का ही इलाका तावड़ू है, वहाँ टीचरों की कमी नहीं है, वहाँ शिक्षक पूरे हैं। आप कहेंगे क्यों है? तो जो हमारे दूसरे ज़िलों के रेवाड़ी के शिक्षक हैं, भिवाड़ी के शिक्षक हैं, उस तरह के जो नज़दीक के शिक्षक हैं, वो लोग वहाँ रहते हैं, वहाँ से उनको जाने में आसानी होती है। तो उन लोगों ने अपनी पोस्टिंग वहीं करा रखी है। अगर किसी की पोस्टिंग इधर है तो उन्होंने अपना थोड़ी दिनों के लिए वहाँ करा रखा है, और वहाँ स्कूलों में शिक्षक पूरे हैं। इसलिए जब आप यहाँ के रिज़ल्ट को देखेंगी जिसमें ज़िला पीछे है, तो ज़िला में भी आप देखेंगे कि तावड़ू का रिज़ल्ट अच्छा है, हमारा रिज़ल्ट ख़राब है, झिरका का ख़राब है ज़्यादा, पुनाना का ख़राब है, इससे थोड़ा अच्छा नूह का है पूरे ज़िला में। तो इसलिए स्कूल अच्छे नहीं हुए हैं, वहाँ शहर हैं, वहाँ सुविधाएं हैं, बच्चों ने स्कूल के साथ साथ ट्यूशन वगैरह पढ़ा होगा, मेरा मानना है पढ़ा है, तो वहाँ के रिज़ल्ट भी अच्छे हुए हैं। और वो उनके स्कूल को तो मैं अच्छा नहीं कर सकता, लेकिन चलो टीचर पूरे हैं तावड़ू में, तो थोड़ा उनके स्कूल में पूरा कोरम है, तो बच्चे पढ़ते भी हैं वहाँ, जो है पढ़ते होंगे, हाँ शिक्षक पढ़ाते होंगे। वहाँ के गार्जियन भी हमसे जागरूक हैं, वहाँ का एसएमसी भी हमसे अच्छा है थोड़ा सा तावड़ू वगैरह का जो हमने विजिट करके देखा है, तो इसलिए वहाँ तालीम अच्छी है, हमारे यहाँ कम है। फिरोजपुर झिरका नूह पुनाना में आप देखेंगे तो बुरी स्थिति।
तो यहाँ कोई जैसे विधायक हुए, इतने सारे नेता हुए यहाँ के, और बड़े घरानों की राजनीति रही, ऐसा नहीं रहा कि कोई भी नौसिखिए व्यक्ति उठे हों उनको विधायक बना दिया गया हो, मतलब होंगे तो संख्या जो है वो बड़ी कम है। वैसे तो हम ये माने कि घरानों की ही पॉलिटिक्स आपके इस क्षेत्र में चलती आ रही है, तो क्या उन्होंने भी कोई इस तरह से कोई ऐसा कदम नहीं उठाया है, अपनी ओर से कोई ऐसा नहीं कहा कि अब शिक्षा का स्तर सुधारा जाए? क्योंकि मैं देख रही हूँ कि वो सब उनके बच्चे विदेश विदेश से पढ़ के आ रहे हैं, पैराशूट के जरिए एंट्री ले रहे हैं वो सियासत में।
देखिए, ख़ास तौर से जो हमारे Mewat की राजनीति है और Mewat के हमारे सम्मानित राजनेता हैं, उनके लिए शिक्षा कोई महत्व नहीं रखता है। मैं बड़ा खुल के इसको कहता हूँ, इसलिए नहीं रखता है,
वो, वो Mewat की शिक्षा इसलिए नहीं है कि उनके बच्चे विदेश में पढ़ रहे हैं वो।
विदेश में पढ़ते हैं, तो इसलिए मौजूदा भी जो लोग हैं, और अगर आप फौरी तौर पर आप बात करें तो हमारे कांग्रेस के एमएलए हैं तीनों जगह, विपक्ष में थे ये।
हाँ।
मैं आवाज़ उठाने को, विधानसभा में बोलने को मैं बहुत अहमियत नहीं देता, इसलिए नहीं देता कि वहाँ आप आवाज़ उठाते हैं, आपकी नहीं सुनी जाती है। विपक्ष के नेताओं का काम है कि वो विधानसभा में आवाज़ उठाएं, और अगर आवाज़ नहीं सुनी जा रही है तो अगला कदम सड़क पे उतरना चाहिए, है ना। कहा था राम मनोहर लोहिया जी ने कि जब सड़कें सुनी होती हैं तो संसद आवारा हो जाता है। तो सड़कों पे कोई एजुकेशन को लेकर के, इस रोड को लेकर के, जो फोर लाइन रोड है, यहाँ के स्कूलों की बुरी स्थिति को लेकर ये कांग्रेस के तीनों विधायक, हमारे सम्मानित विधायक, जो जनता की आंखों में धूल झोंकने के लिए विधानसभा में तो इनको भी पता है कि विधानसभा में बोलने का टाइम मिलेगा, कह लेंगे, जनता खुश हो जाएगी, अरे हमारे नेताजी तो विधानसभा में आवाज़ उठा रहा है। लेकिन मैं इसे बेईमानी समझता हूँ, जनता के साथ इसे धोखा समझता हूँ कि वो जनता को धोखा दे रहे हैं कि आप विपक्ष में हैं, आपकी आवाज़ वहाँ नहीं सुनी जाती है, तो आपको सड़क पे उतरना चाहिए। पिछले पाँच साल में तीनों विधायक महोदय, जिनके अपने अपने बच्चे भी बाहरों में पढ़ते हैं और विदेशों में पढ़ करके आ रहे हैं, इन्होंने कोई मजबूत आवाज़ सड़क पे नहीं उठाई है कि हाँ भाई स्कूलों की स्थिति कैसी है, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये भी मायूस है। पिछली सरकार में भी जो लोग थे उन लोगों ने भी मतलब आवाज़ नहीं आवाज़ उठाई, और इसलिए भी शायद नहीं आवाज़ उठाई कि जनता के लिए भी ये बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है कि हाँ स्कूल बच्चे जा रहे हैं, आ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। तो इसलिए जो लोग पैसा वाले हैं उनके बच्चे दिल्ली रहते हैं, बाहर पढ़ते हैं, और नेता लोगों के तो बाहर विदेश में पढ़ते ही हैं। पूरे देश के नेताओं के बच्चे क्या पता विदेश कैसे चले जाते हैं, लेकिन हमारे बच्चों को यहाँ भी मतलब उचित शिक्षा नहीं मिल रही है। यहाँ के लोग यूनिवर्सिटी की मांग कब से कर रहे हैं, बहुत दिनों से कर रहे हैं। आज आप देखो चुनाव में वो मुद्दा ही नहीं, लोग कोई भी नहीं कहता कि हम यूनिवर्सिटी बना देंगे जो है। सब लोग चाहते हैं कि यूनिवर्सिटी बनेगी तो शिक्षा आगे बढ़ेगी, लोग थोड़ा जब देखेंगे बड़ा बड़ी शिक्षा को तो पढ़ेंगे, लेकिन नहीं हो रही है। तो नेता लोग बस बोल करके विधानसभा में अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं। सड़क पे उतर के जब तक संघर्ष नहीं करेंगे नेता, विपक्ष के किसी भी नेता की कोई बात विधानसभा में संसद में नहीं सुनी जाती है, तब तक वो विधानसभा से निकल करके सड़क पे आंदोलन नहीं करता है। तो Mewat की शिक्षा के लिए भी ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए Mewat की शिक्षा का आज रिजल्ट खराब है, तब भी विधायक लोगों को कोई फिक्र नहीं। भाई अब तो रिजल्ट का एक बहाना भी था, अब तो सरकार को घेरना चाहिए था, चाहे चुनाव चल रहा है चुनाव में ही घेरो, लेकिन चुनाव में इसलिए नेता नहीं बोल रहे हैं, विपक्ष के नेता भी इसलिए नहीं बोल रहे हैं कि जब हमारी सरकार आएगी तो हम भी, तो यहाँ के लोग कहते हैं Mewat के हमारे साथी और बड़े बुजुर्ग के Mewat के नेता चाहते हैं कि Mewat की जनता पढ़े ही नहीं। और मुझे कई बार लगता है कि इस पर रिसर्च होना चाहिए, इस बात में दम भी तो नहीं है क्या? दम है, मुझे लगता है कि Mewat की जनता जब पढ़ेगी तो हमारी गुलामी कौन करेगा, हमारे लिए जिंदाबाद मुर्दाबाद कौन करेगा। इसलिए भी जानबूझकर शायद, और इसको मैं हवा में नहीं कहता हूँ, ये नवोदय विद्यालय बना हुआ है नूंह ज़िले का। आप हैरत करेंगे कि 18 साल तक नवोदय विद्यालय निर्माण की जगह का बोर्ड इसी तिजारा रोड पर लगा रहा और किसी नेता के कान पर जूं तक नहीं रहेगा कि हाँ नवोदय विद्यालय बन जाए। मेरे जैसे कुछ लोग, कांग्रेस की सरकार थी, अर्जुन सिंह जी थे चार्टी मंत्री, मैं ही लेके गया एक वहाँ एक टीम को लेकर के, और उनसे कहा तो उन्होंने अली अशरफ फातमी थे उस वक्त एचआरडी में राज्य मंत्री, उनसे हमारे तल्लुकात भी थे, उन्होंने जो है सुनी हमारी बात और एजुकेशन के आदमी थे, उन्होंने कहा कि इतना बड़ा Mewat में जो है अठारह साल से बोर्ड लगा हुआ है, स्कूल नहीं बन रहा है। उसने तुरंत उन्होंने लिखना पढ़ना शुरू किया, तब जाके वो बोर्ड बन पाया। आप जैसे पत्रकार साथियों की मदद से जो हम जैसे लोगों ने आवाज़ उठाई तो बन पाया, नहीं तो अठारह साल तक ऐसा रहा। केंद्रीय विद्यालय देखिए, हम हमारे बाद पलवल ज़िला बना है, वहाँ देखिए केंद्रीय विद्यालय बरसों से काम कर रहा है। हमारे यहाँ केंद्रीय विद्यालय शुरू ही नहीं हुआ, जबकि हम 2005 से एक ज़िला के रूप में जो है आप कहें कि 25 साल 20 साल हम लोगों ने ज़िंदगी जी ली, लेकिन केंद्रीय विद्यालय नहीं शुरू हुआ। अगर नेता हमारे ईमानदार होते तो कम से कम इन चीज़ों को तो यहाँ जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, यहाँ भी केंद्र की सरकार थी, यहाँ भाजपा की सरकार है, वहाँ भी भाजपा की सरकार है, लेकिन केंद्रीय विद्यालय नहीं आ पाया यहाँ। तो कहीं ना कहीं ये सबको देखने से लगता है कि ये आरोप सही है, हमारे लोग लगाते हैं कि भाई लीडर्स चाहते हैं कि यहाँ के बच्चे न पढ़ें और ये जो है ताकि हमारे लिए जिंदाबाद मुर्दा करते रहें, और आज देखने में ऐसा लगता है।